घर बैठे निशुल्क संगीत सीखने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करें।
नमस्कार, मैं हूं Master Nishad और आप सभी देख रहे हैं Sangeet Pravah World का यूट्यूब चैनल। जैसा कि आपने टाइटल और थंबनेल से देख लिया होगा कि आज हम किस टॉपिक पर चर्चा करने वाले हैं, तो सबसे पहले मैं आपको ये बता दूं कि इस वीडियो में आज मेरे दादा गुरुजी आए हैं मेरे साथ और वो चर्चा करेंगे और मैं उनसे कुछ सवालात करूंगा और वो उस पर हमें बताएंगे कि वो क्या चीज़ है जो भी मैं पूछना चाह रहा हूं, जो आप लोगों की जिज्ञासाएं हैं, कुछ मेरी जिज्ञासाएं हैं। तो संगीत के कई ऐसे टॉपिक्स निकलेंगे जिन पर हम बात करेंगे और जिनसे हमें बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। तो आप ज़रूर इस वीडियो को पूरा देखें और समझें और इत्मीनान से सुनें कि क्या क्या वो बातें हैं। और बहुत ऐसी बातें होंगी जो शायद ही कहीं आपको मिलती होंगी, जो किताबों में जिनका वर्णन नहीं है, जो कुछ तजर्बे होते हैं कलाकारों के, संगीतकारों के, जिनसे वो बातें सीखने को मिलती हैं, जिनसे वो चीज़ें निकल के आती हैं, तो वो आप सभी को जानने को मिलेंगी। तो हम टॉपिक पर बात करेंगे, लेकिन उससे पहले हम जान लेते हैं हमारे जो स्पॉन्सर ऐप हैं RIYAZ app के बारे में। तो जैसा कि आप सभी जानते हैं, RIYAZ app एक बेहतरीन ऑनलाइन एप्लीकेशन है जिसके ज़रिए आप घर बैठे हिंदुस्तानी, कर्नाटक और बॉलीवुड संगीत सीख सकते हैं, जिसमें कि ऑडियो क्लिप्स होती हैं जिनमें जो गुरु हैं, जो एक्सपीरियंस कलाकार हैं, प्रोफेशनल्स हैं, वो लोग गाते हैं, उनके बाद आप रिपीट करते हैं। तो ख्याल आपको वहाँ सीखने को मिलते हैं, गीत आपको सीखने को मिलते हैं। तो कूपन कोड और लिंक जो है उसका डिस्क्रिप्शन में है, आप वहाँ से देखिए, डाउनलोड कीजिए और सीखिए। तो आइए अब शुरू करते हैं बात बातचीत दादा गुरु जी के साथ। कि जैसा कि ये सब जानते तो हैं ही हैं कि Sangeet Pravah World के जो भी विद्यार्थी जितने भी हैं सब आप ही से सीखे हैं, मेरे पिताजी, मैं और भव्यन है, हिमजा है, हरिजा है। तो गुरुजी का शुभ नाम पंडित नरेंद्र कुमार ब्यावत है और गुरुजी का भी चैनल है जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो आप उस पर क्लिक करके भी आप सब्सक्राइब करें सर के चैनल को, वहाँ भी काफ़ी चीज़ें आपको सीखने और जानने को मिलेंगी। तो गुरुजी, आज जिस टॉपिक पर मैं चर्चा करने जा रहा हूँ वो स्टूडेंट्स का ही सवाल रहता है, ऑनलाइन स्टूडेंट्स की ही बातें हैं जो वो जानना चाहते हैं। तो जैसे उन्होंने देखा है कि जब राग गायकी करते हैं शास्त्रीय गायन में, तो जो आलापचारी होती है उसमें एक तो आलापचारी आकार में होती है, है ना। कई लोग राग के विस्तार में शुरुआत में स्वरों से भी विस्तार करते हैं, लेकिन शास्त्रीय गायन में आकार से हम विस्तार प्रेफर करते हैं, वो ज़्यादा बेहतर होता है। उसमें स्वर का पक्कापन है और राग का चलन भी अच्छे से दिख जाता है बनिस्बत की स्वरों में, क्योंकि वो फिर मीण और उसमें वो जो चीज़ें हैं वो आकार में ज़्यादा अच्छे से दिख पाती हैं। मगर कई कलाकार ऐसे भी होते हैं, कई घरानों में ये भी गायकी है कि वो जो गायक आलाप का जो तरीका है उसमें नोम तोम का आलाप होता है, यानी कुछ तराने के बोल, कुछ दिर दारा, नादिर दारा, धीम तना ना तोम, ऐसे कुछ कुछ शब्द होते हैं जिनसे हम विस्तार करते हैं। तो वो क्या चीज़ है, उसका कोई बेनिफिट होता है क्या, या फिर वो किस चीज़ से रिलेटेड है और उसको कैसे सीखा जा सकता है, है ना, उस पर हम आज थोड़ा जानना चाह रहे थे।
आ, वो जो नोम तोम के आलाप की जो बात करते हैं, वास्तव में वो ध्रुपद की चीज़ है, है ना।
हम्म। अच्छा। हम्म
और वो नोम तोम नहीं है, वो कुछ और है, वो मैं बताता हूँ।
हम्म हम्म
वो है ओम श्री अनंत हरि नारायण तू ही तरन तारन नारायण।
हम्म
वो वास्तव में उसके शब्द ये हैं, है ना। तो वो धीरे धीरे करके उसको अलग वे में बोलने लग गए हैं या ऐसा हो गया है, लेकिन उसको नोम तोम नोम तोम कह दिया है, तो ऐसी बात नहीं है।
हम्म
बाकी उसके ये शब्द हैं, ओम श्री अनंत हरि नारायण तू ही तरन तारन नारायण। तो क्योंकि ख्याल गायन आया तो वहीं से है, ध्रुपद से।
हम्म
और जो पुराने गायक थे जो ध्रुपद गाते थे, उन जैसे तानसेन का नाम लेते हैं तो तानसेन भाई ध्रुपद गायक थे, वास्तव में तो ध्रुपद गाते थे। तो वहाँ से जब ख्याल गायन में आए तो आलापचारी का वही तरीका था, है ना। तो जो ध्रुपद अंग से कुछ सारे सारे घराने हैं, जैसे ग्वालियर घराना है या आगरा घराना है या और कोई घराना है, तो उसमें जो अंग आया वो ध्रुपद से ही आया। तो कुछ घरानों में ध्रुपद के इस आलापचारी को महत्व दिया और वो करते हैं, और कुछ घरानों में ऐसा नहीं है तो वो नहीं करते, ऐसी बात है। और वैसे तो अधिकतर घरानों में ऐसी ही आलापचारी की जाती है, कहीं कहीं कोई नहीं भी करते हैं, ठीक बात है, लेकिन ऐसा होता है। उसको नोम तोम तक सीमित कर दिया, बाकी है वो ओम श्री अनंत हरि नारायण तू ही तरन तारन नारायण।
हम्म
इसकी भी एक बात बताता हूँ आपको, ये बात बता देता हूँ क्योंकि ये बात मुझे मेरे ताऊजी ने बताई थी, ठीक है।
हम्म।
मेरे ताऊजी यानी मेरे पिताजी के बड़े भाई, सबसे बड़े भाई गोवर्धन जी, उनका नाम था गोवर्धन जी। आ, वो बहुत सन्यासियों के, साधुओं के बीच में रहे और संगीत का उनको काफ़ी, हालांकि खुद दिलरुबा बजाते थे और बहुत ज़्यादा नहीं बजाते थे, लेकिन हाँ दिलरुबा बजाते थे।
अच्छा।
और उसके अलावा उनको गायन का काफ़ी नॉलेज था, बहुत नॉलेज था, गाते नहीं थे पर बहुत जानकारी और संगीत की जानकारी पूरी उनके पास थी। और सन्यासियों के साथ रहने से उनको आध्यात्म के बहुत सारे ज्ञान उनको था, आध्यात्म का। तो उन्होंने मुझे बताया था ये बात कि सुबह चार बजे ब्रह्म मुहूर्त में उठकर सुबह और रियाज करना चाहिए, ठीक है। अब वो ये बात करते थे, ये हमारा जो स्थान होता है बीच में, है ना, बिल्कुल बीच में थोड़ा सा नरम नरम सा स्थान होता है, है ना।
हम्म
यहाँ से ब्रह्म रस टपकता है, ठीक है, और योगियों को उसका स्वाद लेने के लिए, उसका आनंद लेने के लिए बहुत सारी मुद्राओं का वो क्या क्रियाएं होती है वो, वो करनी पड़ती है, है ना।
क्रियाएं।
उसमें एक खेचरी मुद्रा कुछ होती है जिसको ज़बान को यूं करके उसको लंबा किया जाता है और उसको पीछे मोड़ा जाता है, खेचरी मुद्रा इस तरह से होती है।
हम्म हम्म
तो लेकिन कलाकारों के लिए जैसे ध्रुपद है तो ध्रुपद गायन में ऐसी बहुत सारी क्रियाएं होती होंगी, मुझे नहीं पता है, है ना, लेकिन ये क्रिया मुझे मेरे ताऊजी ने बताई थी, इसलिए मुझे पता है। तो वो कहते थे कि बेटा ये तुम जो आलाप करते हो रा ना ना टा ना, इसका क्या अर्थ है? तो मुझे तो पता नहीं था। फिर उन्होंने बताया मुझे कि ये जो ब्रह्मरंध्र है यहाँ पर, वहाँ से ब्रह्म रस टपकता है और वो सबका बंद होता है, ठीक है, उसको योगी अपनी साधना से खोलते हैं, लेकिन ध्रुपद के कलाकार उसको उस जबान से वहाँ पर चोट मारकर उसको खोलते हैं, है।
हम्म
तो टा ना रा टा ना ना दे ना रे टा ना, जो ये जो भी बोलेंगे, है ना, तो आप देखो श्री अनंत हरि नारायण, ये जबान वहीं वहीं चोट पड़ती है ना, तो उसको फिर र ना रा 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 ना रा रा ऐसा बोलते हैं, है ना।
हम्म हम्म
तो वो जितनी वहाँ चोट पड़ती है तो वो ब्रह्मरंध्र जो है वो खुलता है, है ना।
हम्म हम्म
तो इसके पीछे बात ये है, इसलिए अब ध्रुपद जो शैली थी वो कोई आनंद का विषय नहीं था, है ना, तो वो तो ईश्वर की साधना का माध्यम था, वो योग था पूरा, उसमें योगिक क्रियाएं हैं बहुत सारी होंगी, ये तो एक मुझे पता पड़ी है ना, ऐसी बहुत सारी होंगी, है ना।
हम्म हम्म
तो वास्तव में बात ये है, तो वो घराने से जो ये जो तुम कह रहे हो कि बहुत सारे नोम तोम के आलाप करते हैं, वो वहाँ से जो ध्रुपद गाते थे और उनकी वो जो गायकी है वो थोड़ी सी इसमें आ गई, उसका खाली आलाप का ये चर तरीका है वो इसमें आ गया, बस ये बात है, है ना, और उसका अर्थ ये है।
हम्म। अब जैसे हम कोई <clears throat> कोई राग ले लें और उसमें एक छोटा सा आप एक आलाप का अगर हमको गाकर अगर बताएं आप, और उसमें एक हम सिंपल वे में गाते हैं उसको आकार में, और उसी को कैसे हम फिर उस अंग में गाते हैं, तो वो एक थोड़ा सा एग्जाम्पल अगर मिल जाता तो।
हम्म अब इसको <clears throat> अगर आकार में गाते हैं, आ आ आ ये तो सभी करते हैं, है ना।
ये सब करते हैं,
मेरे पिताजी से जो मैंने सीखा वो मैं बताता हूँ।
हम्म
वो भी पहले यही करते थे, गाने से पहले ओम श्री अनंत हरे नारायण दुहे ताराना ताराना नारायण, है ना, पहले इस तरह से बोलते थे। उसके बाद हा ना अनंत, अब ये देखिए अनंत है ना, अनंत आर नार आयना, है ना।
हम्म
अब बहुत से लोग इसको ये अनंत हरि नारायण ये नहीं बोल के
हम्म
रे, अब ये हरि का री ले लिया, नार ना नारायण का नारा वही कर रहे हैं ना, रा ना ए र ना र री ना र ना, छोटा सा रूप ले लिया उसका, है ना।
हम्म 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 हम्म।
तो बस ये यही प्रचलन में है।
जैसे एक और चीज़ होती है, जब हम अक्षरों को बोलते हैं अलग अलग स्वरों पर, तो जिस प्रकार का हमारा उच्चारण होगा वैसी ही अंदर से ध्वनि निकलेगी।
हम्म हम्म
और गले का और उच्चारण का आपस में बहुत संबंध है कि जब हम ऊंचे स्वरों में बोल रहे हैं तो हम खुले अक्षरों को थोड़ा मुश्किल आती है बोलने में, क्योंकि सांस का भी उसमें बड़ा अहमियत है।
हम्म
ये सब आपस में चीज़ें कनेक्टेड है, सांस, गला, उच्चारण, कौन सा स्वर है ऊंचा नीचा, वो सब गले से रिलेटेड है।
हम्म
तो जब हम ऊंचे स्वरों को बोलते हैं तो वहां बनिस्बत आ या ऐसे बड़े शब्दों के हम छोटे शब्दों का इस्तेमाल करते हैं।
हम्म हम्म
जैसा कि अभी आपने जब आलापचारी करी तो उसमें री को षड्ज पे छोड़ा ऊपर, ताकि वो सांस भी, एक तो वो टिके वहां पे और सांस भी लंबी रहे, है ना, ये ऐसा होता है।
तो री, हाँ हाँ हम्म हाँ हाँ, ठीक बात है, ठीक है, हाँ
तो इसीलिए भी इस प्रकार की आलापचारी में नोम तोम का यूज होता है, ताकि वो चीज भी खिल के सामने आ सके।
हाँ हम्म हम्म हाँ बिल्कुल। लेकिन ऐसा भी नहीं है कि ऐसा ही होता हो भाई, जो रियाज करता है उसको किसी भी तरह से गवा लो, आकार में भी गवा लो ऊपर तो वो गा लेगा, है ना।
हाँ हाँ, वो भी नहीं, ऐसा जरूरी नहीं है। हम्म कैसे भी गवा लो, हाँ, क्योंकि आगे जब आकार की ताने आएंगी, आकार के आलाप आएंगे, तो वो तो करना ही पड़ेगा, वहां तो नोम तोम आप यूज नहीं कर सकते, जाहिर बात है।
हाँ हाँ, वो तो करना ही होगा। हाँ हाँ।
तो वहां की एक ये खास बात है।
आयो है सब संगीत प्रवाह।